सूप्रभाद बच्चों कैसे वह आप सब आशा करते हूं कि आप सब कुशलवंगल होंगे और हमारी डिजिरल क्लासिस का अनन्द उठा रहे होंगे आज की वीडियो में हम करेंगे रेद की तश्त्री में अक्षर ह तो पहले हम अक्षर ह से समबंदित शब्दों को आपको दिखाते हैं उसके बाद हम करेंगे रेद की तश्त्री में ह तो देखो बच्चों ये क्या है ह ह ह थोड़ा जब हमें कोई भी वस्तू दिवार में ठोकनी होती है कि तो हम ह् थोड़े का इस्तमाल करते हैं ह ह थोड़ा ह, ह थोड़ा, तो देखो बच्चों, ये क्या है, ह से हार, ह, हार, हार को हम गले में डालते हैं, ये इस्त्रियों के डालने का आभोशन है, ह, हार, तो देखो बच्चों, पेड़ और घास का रंग कैसा है, हरा रंग है, पेड़ और घास का, ह, हरा, ह, हरा, जो ग्रीन रंग होता है, उसको हम हिंदी में कहते हैं, हरा, ह, हरा, तो देखो बच्चों, कितना बड़ा जान्वर है ये, ये है हाथी, ह, हाथी, ह, हाथी, ह से हाथी सून हिलाता, आगे आगे बढ़ते जाता, ह, हाथी, ह, हाथ, ह, हाथ, हाथ से हम सारा काम करते हैं, कुछ लोग सीधे हाथ से काम करते हैं, तो कुछ लोग उल्टे हाथ से काम करते हैं, लेकिन कुछ चीजे हम ऐसी होती हैं, जो दोनों हाथों से करते हैं तो क्या है हमारा हाथ तो बच्चों अब रेट की तरस्पी में लिखेंगे अक्षर ह अपनी इंडेक्स फिंकर से एक छोटी खड़ी रेखा उसको थोड़ा सा मोड़ कर हम आधा गुला बनाएंगे फिर एक और अधा गुला बनाएंगे और फिर अपनी उगली को उपर ले जाएंगे और निकाल देंगे हमें इसकी एक पूंच और फिर उपर लगा देंगे हमें एक छट ऐसे छट लगाएंगे एक सोती हुई रेखा से ताकि हमारा हाथ बारिश में न भीगे तो बच्चों ये हमने क्या बनाया है व्यांजन ह तो आप अपने घर में रखे हुई रेट की तस्त्री में व्यांजन ह को लिख कर देखिए ताकि आप ह लिखने में परिपक हो पाएं धन्यवाद आपका दिन शुब हो